हेलो साथियों, नमस्कार। तो दोस्तों, हम लोग देखने जा रहे हैं ये GS World की एक नई और बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त Current affairs और सामान्य अध्ययन की एक कंबाइंड Test Series है साथियों, जो आपके आने वाले एग्जाम UPPSC RO/ARO और UPPCS प्रीलिम्स 2024 दोनों के दोनों के सिलेबस को कवर करते हुए मिलेगी। एक तरह की ये कंबाइंड Test Series है सामान्य अध्ययन और Current affairs की, जो आपके दोनों के दोनों एग्जाम के बेस पर बनी हुई है। साथियों, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लाजवाब, बहुत बहुत ही बेहतरीन Test Series है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। इसमें आपको साथियों एक से बढ़कर एक गजब के सवाल हैं, मोस्ट अपडेटेड इसमें Current affairs के सवाल डाले गए हैं और Current affairs से ही रिलेटेड साथियों इसमें आपको जीएस के सवाल मिलेंगे। तो आप लोग जानते हैं साथियों, GS World एक बहुत ही भरोसेमंद, विश्वसनीय, जो उत्तर प्रदेश जैसे विभिन्न एग्जामों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट माना जाता है, इसका बहुत बड़ा नाम है अपने आप में। तो बहुत ही बेहतरीन Test Series, आप लोग देखेंगे क्वेश्चन तो क्वेश्चन देखकर ही लग जाएगा कितने लाजवाब प्रश्न बनाए गए हैं, एकदम सेडो प्रश्न है साथियों। ये सेडो प्रश्न क्या होता है, जो आपके एग्जाम पैटर्न पर बिल्कुल बने होते हैं, एकदम मिक्स टाइप के सवाल बिल्कुल उसी पर आधारित है। तो साथियों, आप लोग को मैं थोड़ा सा क्वेश्चन दिखाऊं, उसके बाद हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक पे। आप लोग देखेंगे शुरुआत में आपको कुछ कंसेप्चुअल सवाल मिलेंगे, आप लोग जैसे ही आगे बढ़ेंगे आपको एक से बढ़कर एक यहाँ पर देख रहे हैं सवाल मिलने लगेगा। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा सवाल से परिचय करवा रहा हूं, देख लीजिए आप, एक से बढ़कर एक आपको यहाँ पर सवाल मिलता हुआ नजर आएंगे, जो आपके सारे के सारे मोस्ट अपडेटेड Current affairs से संबंधित सारे सवालों को इसमें चुन चुन कर डाला गया है। तो साथियों, आप लोग video को अंत तक देखिएगा, एक एक प्रश्न को देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वो थोड़ा सा ऊब जाते हैं, अच्छी चीजें वो सहन नहीं कर पाते हैं, तो video को छोड़कर भाग जाते हैं। तो ऐसे सवालों को साथियों कतई न छोड़िएगा, अपने आप से खिलवाड़ न करिएगा, क्योंकि ऐसे प्रश्नों को एक बार आप जरूर अवलोकन करिए, केवल सुन लेंगे अगर इस तरीके से मैं एक्सप्लेन करता हूं, आपकी सारी की सारी चीजें कवर हो जाएंगी। एक से बढ़कर एक प्रश्न है साथियों, शुरुआत में कंसेप्चुअल प्रश्न है, लास्ट में आपको वन लाइनर और एक तरह का फैक्चुअल प्रश्न मिलेंगे। तो ऐसे प्रश्नों को साथियों छोड़ना मत। तो चले हम लोग आज से ये पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। हम लोग क्या है हमारा पहला प्रश्न, तो देख ले हम लोग चलें पहले वाले प्रश्न पे साथियों। ये बहुत ही गजब के सवाल, तो ऐसे सवालों को उबिएगा नहीं। तो यहां पर हम लोग कुछ ऐसे कंसेप्ट समझेंगे कि बहुत सारे ऐसे सवाल होते हैं जो हमको नहीं आता है, तो ऐसे कुछ ट्रिक्स अपनाकर हम लोग उसको भी सॉल्व कर लेंगे। ये भी हम लोग ट्रिक्स यहां पर सीखेंगे। तो देखें यहां पर हमारा जो ये पहला प्रश्न है, ये कह रहा है साथियों, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित आपको दो कथन दिए गए हैं, इन्हीं दोनों कथनों को पढ़कर आपको बताना है कि हमारा सही उत्तर कौन सा है विकल्प में। तो साथियों, जब पहला इसमें आप कथन पढ़ोगे तो पहला पढ़ोगे तो कह रहा है सिंधु घाटी सभ्यता मिस्र।
मेसोपोटामिया, भारत और चीन, जो चार सबसे बड़ी प्राचीन नगरी सभ्यताओं में सबसे ज्यादा उन्नत यानी सबसे ज्यादा एडवांस थी। जी साथियों बिल्कुल सही है, आपने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ा होगा, या मिस्र की जितनी सभ्यताएं हैं, मेसोपोटामिया की जितनी सभ्यताएं हैं, भारत की जितनी सभ्यताएं हैं, चीन की जितनी सभ्यताएं हैं, इन सभी सभ्यताओं में सबसे ज्यादा एडवांस, सबसे ज्यादा उन्नत ये सिंधु घाटी सभ्यता है। आप लोग जानते हैं इसके बारे में। तो पहला सही है। और दूसरा साथियों कह रहा है प्रारंभिक चरण, प्रारंभिक हड़प्पाई चरण हाकरा चरण के नाम से संबंधित है, जिसे घग्गर हाकरा नदी घाटी के रूप में चिन्हित किया गया है। यानी साथियों ये जो हाकरा यहाँ पर जो दिया गया है प्रारंभिक चरण हाकरा चरण से संबंधित है, जिसे घग्गर हाकरा नदी घाटी में चिन्हित किया गया है। तो बिल्कुल सही है, दोनों के दोनों सवाल सही हैं, कंसेप्चुअल सवाल था, आपका उत्तर यह सी हो जाएगा। आगे अगर हम लोग देखें तो दूसरे वाले प्रश्न में साथियों एक गजब का सवाल है हमारे पास फैक्चुअल। इसमें कह रहे हैं आपको वैदिक रत्नियों के संदर्भ में, वैदिक रत्नियों के संदर्भ में कौन सा मिलान सही नहीं है। बहुत ही अच्छा सवाल साथियों, आप लोग जानते हैं साथियों वैदिक काल में जो राजा होता था वो प्रशासनिक सहयोग के लिए जो है जो बारह रत्न का वो सहारा लेता था। तो बारह रत्नों में से कौन सा इसमें ऐसा रत्न है जो मिसमैच है, जो गलत मैचिंग दिया गया है। तो उसमें जो ग्रामीण होता था साथियों, ग्रामीण होता था वो ग्राम का सैनिक अधिकारी होता था, ये तो सही है, लेकिन हमसे गलत पूछा है, यहाँ बताना है कौन सा मिसमैच है उसे बताना है। और यहाँ पर सूत दे दिया है साथियों, सूत क्या होता था, राजा का सारथी होता था, यस ये भी सही है, यानी सूत जो होता है वो राजा का सारथी होता था, ये भी हमारा सही है। और भागदूध जो होते थे साथियों वो टैक्स एकत्र करने वाले अधिकारी होते थे। तो इसका मतलब ये तीनों सही हैं, तो गलत यही हमारा सी है। ये जो साथियों पालागल है, ये पालागल साथियों क्या होता था, राजा का मित्र होता था, राजा का दोस्त। तो यहाँ पर वन अधिकारी लिख दिया है, यह गलत हो गया, तो ये वन अधिकारी से संबंधित नहीं है। ये पालागल जो होता था वो राजा का दोस्त, वन अधिकारी जो होता था साथियों, वन अधिकारी जो होते थे उनको क्या कहा जाता था, तो वन अधिकारियों को यहाँ पर ये पालागल नहीं, आप लोग तो ये समझ गए, पालागल क्या होता था, राजा का दोस्त होता था। और जो एक तरह का वन अधिकारी होता था उसे गोवीकृत कहा जाता था, गोवीकृत। तो ये कुछ कंसेप्चुअल टाइप के प्रश्न आ रहे हैं हमारे, तो हम आप लोग समझ गए हैं। पालागल राजा का दोस्त होता था और ये वन अधिकारी को गोवीकृत कहा जाता था। ये बारह रत्नियों, कुल बारह रत्न होते थे, बारह रत्नियों में से चार का नाम दिया था, उसमें एक गलत कर दिया था, वही आपको बताना था।
तो यहाँ आप लोग देखेंगे तीसरे वाले में, तो तीसरे वाले में आपसे जो पूछा जा रहा है साथियों, बौद्ध धर्म और जैन धर्म के संदर्भ में आपको दो कथन दे दिया गया है। इन्हीं कथनों को पढ़कर आपको बताना है कि कौन सा कथन हमारा सही है और उसी को विकल्प में बता देना है। तो साथियों आप लोग जानते हैं यहाँ बहुत अच्छा पहला कथन दिया है, बौद्ध धर्म जो है, बौद्ध धर्म आत्मा में विश्वास नहीं करता था, जबकि जैन धर्म इसकी प्रधानता में विद्यमान थी। तो साथियों यह जो है बिल्कुल सही कह रहे हैं, बौद्ध धर्म आत्मा में विश्वास नहीं करता था, जबकि जैन धर्म जो है यह करता था। तो ये बात बिल्कुल सही है, इसमें कोई डाउट नहीं। और आप लोग तो यहाँ जानते हैं बौद्ध धर्म की अपेक्षा जैन धर्म में अहिंसा और अपरिग्रह पर अधिक बल दिया गया था। यह साथियों बिल्कुल आप लोग जानते हैं, जैन धर्म जो होते थे वो तो कहते थे कि भाई पेड़ पौधों जो गेहूँ चावल जो उगाते हम लोग इनके पौधों काटते हैं और सब इसको भी मना ही करते थे, कहते भाई वो भी जीव हैं, उनको भी नहीं मारना चाहिए। यानी वो अहिंसा पर बहुत ज्यादा बल दिए थे जैन धर्म वाले। वो लोग तो कपड़े भी उनके में कुछ संपर, उनमें कुछ ऐसे लोग होते थे कपड़े भी नहीं पहनते थे, नग्न रहते थे दिगंबर मुद्रा में। तो ये दोनों कथन सही है यहाँ पर बौद्ध धर्म जैन धर्म से संबंधित। तो यहाँ आपका ये जो विकल्प होना चाहिए ये सी हो जाएगा, तीसरे का सी, यानी दोनों कथन सही है। आगे अगर हम लोग देखें चौथे वाले में, तो साथियों चौथे वाले में देखें क्वेश्चन हमें बड़ा लग रहा है लेकिन इसमें कोई दम नहीं है। जब मैं इसको सॉल्व कर रहा था तो मैं देखा यार हमें कुछ तो नहीं आ रहा है, पहला पढ़ा तो हमें ज्यादा समझ में नहीं आया, तो हमारी नजर यहाँ चौथे पर पड़ी। तो आप लोग जानते हैं बौद्ध धर्म जब दो भागों में बटा था, एक, एक महायान एक हीनयान। तो यहाँ महायान में साथियों मौलिक उपदेश को ही यहाँ पर महायान बुद्ध के मौलिक उपदेश को मानता था, ये गलत है। जो हीनयान के लोग होते थे वो मौलिक उपदेश को मानते थे, महायान को नहीं। तो महायान के जगह पर साथियों यह हीनयान होना चाहिए था। तो ये बात आपको यहाँ पर अब समझ में आ गई होगी। तो यहाँ ये चीज आपको समझ में आ गया हो तो इसका मतलब ये चौथा आपका अब ये गलत हो गया। तो जहां जहां चार होगा काट दीजिए, वो उत्तर नहीं होगा। तो जहां जहां चार नहीं होगा तो इसका मतलब इन्हीं दोनों में से कोई उत्तर होगा। तो यहाँ शून्यवाद जो महायान बौद्ध ये संप्रदाय की प्रधानता दर्शन है, यस। दस पारमिताओं का पूर्ण पालन करने वाला बोधिसत्व कहलाता है, यस, ये भी सही है। भारत में बौद्ध धर्म का नवयान संप्रदाय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा निर्मित है, यस। तो ये प्रथम तीनों सही है, चौथा गलत है। तो विकल्प नंबर आपका ये चौथे का ए हो जाएगा। बहुत अच्छा साथियों, बहुत ही अच्छा हम लोग देख लिए। तो हीनयान जो है बुद्ध के मौलिक उपदेश को मानता था, महायान नहीं। तो यही याद, यही चीज आप याद कर रहेंगे तो एलिमिनेट कर देंगे तो आपका कई सारे उत्तर जो है ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे। आगे चले हम लोग देखें पांचवें में। पांचवें में साथियों आपसे जो कहा जा रहा है, पांचवें वाले में देखें, इसमें भी एक तरह का है, कितना गजब गजब के कंसेप्ट दिए गए हैं पांचवा में। कौन सा सही है, तीनों कथनों को पढ़कर बताइए कौन सा सही है। तो यहाँ साथियों श्रीशैल नामक स्थान कापालिकों का प्रमुख केंद्र था। साथियों कापालिक एक शैव संप्रदाय था, तो जो ये श्रीशैल नामक स्थान पर थे। तो श्रीशैल कहाँ है साथियों? श्रीशैल जो है ये आंध्र प्रदेश का एक कुरनूल जिला है, वहीं पर एक स्थान है साथियों। तो ये श्रीशैल तो वहीं पर है जो कापालिकों का प्रमुख केंद्र था। कापालिक एक शैव संप्रदाय संबंधित था, जो जादू टोना तंत्र मंत्र से में ये विश्वास रखते थे, वही है। तो ये सही है। दूसरा, कालामुख संप्रदाय अतिमार्गी होने के कारण शिव पुराण में इसके अनुयायियों को महाव्रत कहा जाता, कहा गया है। यस, ये भी सही है। और नाथ संप्रदाय दसवीं शताब्दी के अंत में आया था, जिसकी जो है, जिसको चलाया था मत्स्येंद्र नाथ ने चलाया था इसको। यस, नाथ संप्रदाय किसने चलाया था? मत्स्येंद्र नाथ। तो तीनों सही हैं। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो होना चाहिए ये पांचवें वाले में डी हो जाएगा, डी सही है आपका। तो यहाँ पर डी है, आप लोग देख लीजिए। थोड़ा सा आप लोग पेशेंस रखिए, अभी वन लाइनर के सवाल, फैक्चुअल सवाल आएंगे जो आपको जो है बहुत सारी सूचनाएं अलग अलग तरह के देंगे। तो ये अभी जीएस के सवाल आ रहे हैं जो करंट अफेयर में किसी किसी कारण से चर्चा में थे, वो यही हैं। तो यहाँ पर देखें छठवें वाले में साथियों, ये शाक्त धर्म से संबंधित यहाँ पर कुछ दिया है साथियों। एक तरफ मिलान वाला है तो संबंधित कुछ मंदिर का स्थान है एक तरफ, और दूसरी तरफ उसका स्थान का नाम है। तो आप लोग मिला लेंगे बड़े आसानी साथियों, इसमें कोई दम नहीं है। वैष्णो देवी मंदिर आप लोग जानते हैं जम्मू कश्मीर में है, बच्चा बच्चा जानता है। और विंध्यवासिनी देवी का मंदिर विंध्याचल में है, सभी जानते हैं। तो इसका मतलब ये दो तो हम कंफर्म है, बाकी तो हमें आता है या नहीं आता है उसकी बात छोड़िए, प्रथम दो तो आप जानते ही हैं। अब देखिए एक ए पर, दो बी पर, इसका मतलब ऐसा केवल यही एक में है और कहीं नहीं है। तो इसका मतलब आप सबको उड़ा सकते हैं, आपका इतने से ही आप अपना उत्तर निकाल लिए, ए वाला हो जाएगा। अब आप समझ गए, हाँ सब सीधे सीधे मिले हुए हैं। सौ चौसठ योगिनी का मंदिर भेड़ाघाट मध्य प्रदेश में, दक्षिणेश्वर काली मंदिर कोलकाता में। आप लोग देख लिए, बहुत अच्छा, आपका ए उत्तर हो जाएगा। आगे चले हम लोग देखते हैं क्या है हमारा अगला प्रश्न। बहुत बढ़िया साथियों, एक से बढ़कर एक ऐसे ही अभी आपको प्रश्न मिलना। अभी तो जीएस के सवाल आ रहे हैं जो करंट कहीं ना कहीं समसामयिक घटनाओं में चर्चा में थे। अभी आपका जो है ये करंट अफेयर से सवाल आना शुरू होंगे। तो देखते हैं हम लोग ये सातवां में कथन कारण से संबंधित सवाल है साथियों। एक तरफ यहाँ पर ए और बी दे दिया, अच्छा ए और बी है, कथन कारण नहीं है, ए है और बी है, दोनों को पढ़कर बताइए कौन सा हमारा सही होगा।
तो साथियों, विश्व के सभी भागों में ईसवी पूर्व छठवीं शताब्दी एक महान धार्मिक उथल पुथल हुआ। यस साथियों, छठवीं शताब्दी में एक महान धार्मिक उथल पुथल हुआ था, जिसमें अनेक धर्म चर्चा में आए, जैसे बौद्ध धर्म, जैन धर्म। इनमें इनमें इन धर्मों में चर्चा में आने से बौद्ध धर्म, जैन धर्म जैसे धर्म जब चर्चा में आए छठवीं शताब्दी में, तो वैदिक धर्म का प्रभाव घटने लगा था। तो यहाँ पर लिख दिया बढ़ने लगा। तो साथियों, ये तो बात आपका ए सही है, बी गलत हो जाए, क्योंकि ये सब जब छठवीं शताब्दी में धार्मिक उथल पुथल हुआ, बहुत सारे धर्म जो है अपने जो है अस्तित्व में आए, तो ये वैदिक धर्म था, इसका प्रभाव घट गया। तो यहाँ बढ़ना लिख दिया था, तो इसका मतलब बी गलत हो जाएगा, ए सही है और बी गलत है, सी आपका सातवें का सी उत्तर हो जाएगा। आगे चले हम लोग देखते हैं आठवां में साथियों जो आपसे जो पूछा जा रहा है, बहुत अच्छा सवाल। अभी आप थोड़ा सा पेशेंस रखे रहिए, एक से बढ़कर एक अभी करंट अफेयर्स के सवाल आ रहे हैं आपके लिए, जो आपका बहुत बड़ा वेटेज होता है करंट अफेयर्स का साथियों। तो देखें, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए हमारा कौन सा कथन सही है। तो कथनों पर विचार कीजिए। आप लोग जानते हैं सिकंदर ने पोरस को हराया था झेलम नदी के तट पर, और पोरस का जो क्षेत्र था वो झेलम और चेनाब नदी के बीच बसा हुआ था। यस, ये तो पहला कथन वही वही दे दिया जो मैंने आपको बताया। और सिकंदर के आक्रमण के समय ये जो अवश्क गणराज्य था उसकी राजधानी मत्सज्ञ थी। यस, ये भी सही है। तो दोनों के दोनों बातें सही हैं साथियों। ये जो अवश्क गणराज्य था इसकी राजधानी मत्सज्ञ थी, तो दोनों बातें सही हैं। तो यहाँ आपका उत्तर आठवें का सी हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग। तो साथियों ये नौवां वाला सवाल भी देखिए, देखने में तो होश पहले ही खराब हो जाएगा, लेकिन इसमें आप देखेंगे, मैंने पहले बताया ना, कुछ ऐसे प्रश्न होते जो हमें नहीं आता है, हम दम तोड़ देते हैं, हम लड़ते नहीं हैं प्रश्नों से। अब अगर आप प्रश्नों से लड़ना सीख गए जिस दिन, आप यकीन मानिए सौ प्रश्नों में से अगर मान लीजिए बीस प्रश्न आपको नहीं आ रहे हो, बीस प्रश्नों में से चार पांच तीन चार प्रश्न आप निकाल लेंगे, सिर्फ किस लिए, आप लड़ने के लिए। जैसे आप लोग कहीं लाइन लगी है तो आप बीच में घुस जाते हो, और जिन लोगों को लड़ना आता है अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए लोग लड़ जाते हैं, नहीं मैं यही था, अभी गया पीछे, मेरा यही स्थान था। तो कुछ लोग सोचते हैं चलो जाने दो, क्या झगड़े, घुस जाने दो, एक लोग घुस रहा है। तो बिल्कुल उसी प्रकार से अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रश्नों से लड़ेंगे तो आप कई सारा प्रश्न निकाल लेंगे। पहला जब पढ़ा हमको कुछ नहीं समझ में आया, दूसरा पढ़ा नहीं समझ में आया, तीसरा साथियों हम लोग जानते हैं ये कौटिल्य ने जो अर्थशास्त्र लिखा था वो साथियों एक पॉलिटिकल था, पॉलिटिक्स से संबंधित था, वो ऐतिहासिक ग्रंथ नहीं था। यहाँ पर ये हमें चोर पकड़ा आ गया, क्योंकि दो नहीं आया तो हमने डरा नहीं, हमने आगे बढ़ा, तो यहाँ पर हमें एक मिल गया। हाँ, कौटिल्य का अर्थशास्त्र ऐतिहासिक नहीं है, यह अर्थशास्त्र, ये जो है, जो नाम तो अर्थशास्त्र है लेकिन यह पॉलिटिकल है, पॉलिटिक्स से संबंधित है। तो यही आपसे पूछ रहा है कौन सा सही नहीं है, तो सी वाला सही नहीं है, तो इसका मतलब ये भी सही है अपनी जगह पर, ये भी सही है, ये भी सही है, यही सी वाला सही नहीं था, तो यही आपका उत्तर हो जाएगा सी।
ऐसे ही प्रश्नों को आप भी सॉल्व करना सीखिए, कम जानकारी में भी उत्तर को निकालना सीखिए। कैसे सीखेंगे? लड़कर। आप लड़ेंगे तो आपको कुछ ना कुछ ऐसा फैक्ट दिखाई देगा, आप पहचान जाएंगे कि हाँ ये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। आगे अगर हम लोग देखते हैं दसवें वाले में, तो यहां पर जो आपसे पूछे जा रहे हैं प्रश्न, तो देखें थोड़ा सा पेशेंस रखिए आप लोग। कुषाण शासकों, आप लोग जानते हैं कुषाण शासक में जो विम कडफिसस था साथियों, उसने सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किया था। ये तो आप लोग बहुत ही अच्छे से परिचित होंगे, मौर्योत्तर काल पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो ये संबंधित है, बिल्कुल सही। और कुषाण शासक कनिष्क आप लोग जानते हैं, कनिष्क के ही शासन काल में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी। तो कनिष्क जो है इसे जो है द्वितीय अशोक कहा जाता है कनिष्क को। तो कनिष्क के सिक्कों पर बुद्ध का जो है अंकन मिलता है, यस। तो ये दोनों के दोनों बातें सही हैं, सी आपका उत्तर हो जाएगा दसवें का सी। आगे अगर हम लोग बढ़े ग्यारहवें में साथियों, गजब का सवाल आप लोग जानते हैं, विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कौन है साथियों? अंकोर वाट मंदिर है। तो ये आप लोग तो जानते हैं, बचपन से ही पढ़े होंगे, छोटे क्लास में ही। अंकोर वाट मंदिर समूह का निर्माण ये कंपूचिया, वर्तमान जो जिसे वर्तमान नाम कंबोडिया हो गया है, कंबोडिया में है। तो किसने बनवाया था? सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था ये अंकोर वाट मंदिर का। और यहाँ तो वही जो मैंने आपको बताया, ये द्रविड़ शैली में बना है यह मंदिर और विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है। तो यस, तो दोनों के दोनों बातें सही हैं, सी आपका उत्तर हो जाएगा ग्यारहवें का आपका जो है यह। तो सॉरी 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 साथियों, ये सी नहीं होगा, मैंने यहाँ गलती कर दी। यहाँ आपसे पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो यहाँ ध्यान दीजिए, आपसे कह रहा है, देखो मैं फंस गया ना यहाँ पर, कह रहा है कौन सा सही नहीं है, यानी दोनों कथन हमारे सही हैं, तो इसका मतलब ऐसा कोई नहीं है जो गलत है, यानी डी हो जाएगा आपका। ना तो ए गलत है, ना तो ना तो एक सही है, मतलब ना तो एक गलत है ना तो दो, यानी दोनों के दोनों सही हैं, तो नहीं पूछा है तो आपका डी हो जाएगा, यानी दोनों सही है अपने जगह पर, गलत हमारे पास कोई नहीं है, ना तो एक ना तो दो। बारह वाले में अगर हम लोग देख लें तो बारह वाले में साथियों यहाँ पर एक ही सवाल है, हमें जब पहले नहीं याद होता था तो इसका हमने एक ट्रिक अपनाया था, आपको भी बता रहा हूं अभी। कौन सा कथन सही नहीं है, तो कौन सा कथन सही नहीं है साथियों, मान लीजिए हमको नहीं आ रहा है, तो एक चीज हम लोगों ने पढ़ा था साथियों, मोढेरा का मंदिर जब मैं पढ़ रहा था, मोढेरा का मंदिर नाम मोदी की तरह है कुछ, तो मोढेरा में भी मोड आ रहा है, मोदी के नाम में भी मोड आएगा, तो मोदी भी गुजरात के हैं तो मोढेरा मंदिर भी गुजरात में है। तो यहाँ लिख दिया है मोढेरा का सूर्य मंदिर उत्तर प्रदेश में स्थित है। नहीं साथियों, मोढेरा का सूर्य मंदिर जो है यह गुजरात में है। तो ये हमने जैसे जब पहली बार मैं तैयारी करने आया था तो याद नहीं हो रहा था, तो ऐसे कुछ ट्रिक्स लगाकर हमने इसको पकड़ा था कि यह फिसल ना पाए, हमारे दिमाग में बना रहे। तो इस चीज को मैंने देखा, मैंने पकड़ लिया भाई। अब ये तीनों हमको आते हैं या नहीं आता है वो बात की बात है, लेकिन हमने उत्तर कहां से निकाला, सिर्फ इस फैक्ट को हमने याद किया था इसी से हमारा उत्तर निकल गया कि मोढेरा का मंदिर उत्तर प्रदेश में नहीं साथियों, यह गुजरात में है। ये आपको समझ में आ गया, ये मोढेरा का मंदिर गुजरात में है। ग्यारहवीं शताब्दी में बनाया गया था सोलंकी राजवंश के द्वारा, जिसका नाम था भीमदेव प्रथम। ये भीमदेव प्रथम था, सोलंकी राजवंश से संबंधित, वही बनवाया था इसको। तो इसका मतलब साथियों अब हमें पता चल गया ये मोढेरा यूपी में नहीं, ये गुजरात में है। इसका मतलब यही गलत था। तो बाकी सब सही है अपनी जगह पर, इसको पढ़ लीजिएगा एक बार। ये आपके फैक्ट के रूप में याद होगा कि लिंगराज मंदिर उड़ीसा के भुवनेश्वर में है, लिंगराज मंदिर नागर शैली में बना हुआ है और यह पुरी कोणार्क का विशाल सूर्यदेव मंदिर है। तो ऐसे फैक्ट को याद कर लिया करिए, ये सब अपनी जगह पे सही थे, गलत केवल डी था। आगे देखें हम लोग पंद्रह वाले में, अगर तो पंद्रह वाले में हमसे क्या पूछ रहे हैं, तो यहाँ जो पूछा जा रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कर लीजिए। विचार कर कर जो तीन तीन कथन दिए गए इन कथनों पर विचार कर लीजिए और बताइए कौन सा हमारा उत्तर सही है। तो साथियों चले हम लोग देखते हैं, ये दक्षिण भारत के आर्यकरण का श्रेय महर्षि अगस्त को दिया जाता है। यस, सही बात है, बिल्कुल सही साथियों। दक्षिण भारत के जो जो आर्यकरण का यानी आर्यपन को जो करने का श्रेय दिया जाता है वो अगस्त को दिया जाता है। अगस्त्य नाम था, यस, ये सही है। और यहाँ तोलकापियम प्रथम संगम का एकमात्र अवशिष्ट है। तो साथियों तोलकापियम द्वितीय संगम का एकमात्र अवशिष्ट है, ये गलत हो गया। यहाँ पर ये द्वितीय होना चाहिए था, तो ये गलत हो गया। तो जहां दो है उसे आप हटा दीजिए, तो यहाँ दो बैठा है, यहाँ दो बैठा है, आपने इसे हटा दिया, तो इसका मतलब ये भी सही है। तोलकापियम ये आप लोग जानते हैं तमिल व्याकरण है और व्याकरण के साथ साथ काव्य शास्त्र का भी ये कुछ कोटि ग्रंथ है। तो एक और तीन सही है, तो आपका बी हो जाएगा उत्तर, ये सही है। आगे चले हम लोग चौदह में देख लें क्या है। तो चौदह वाला सिंपल सा प्रश्न है साथियों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और विचार करके हमें सही उत्तर दीजिए। तो चोल राजाओं ने एक विशाल संगठित सेना का निर्माण किया था, यस बिल्कुल सही। और वातापी के चालुक्य राजवंश का वास्तविक संस्थापक पुलकेशियन प्रथम था, यस, दोनों दोनों कथन सही है साथियों, तो इसलिए हमारा उत्तर यहाँ चौदह का सी हो जाएगा। एक और दो दोनों कथन सही हैं। अब पंद्रह का हम लोग देखें, अब हमारा जीएस खत्म होने वाला है, करंट अफेयर्स में हम लोग आने वाले हैं अब। तो देखें पंद्रह में साथियों क्या कह रहे हैं, दो कथन है, दोनों कथनों को पढ़कर बताना है कौन सा सही नहीं है। तो जो सही नहीं है उसी पर हमें बताना है, हाँ हमारा यही सही नहीं है। तो चालुक्यों के शासनकाल में प्रायः महिलाओं को उच्च पद, जो चालुक्य वंश के शासक थे साथियों, उनके शासनकाल में महिलाओं को बड़े बड़े पद दिए जाते थे, बड़े बड़े पद पर नियुक्त किए जाते थे। तो ये बात बिल्कुल सही है। और चोल काल के सम्राट प्रायः अपने जीवन काल में ही युवराज नियुक्त कर देते थे। यानी साथियों जो चोल काल के होते थे, एक राजा जिंदा रहता था तभी से दूसरे चाचा राजा का वो नियुक्ति कर दिया जाता था एक तरह का, हाँ हमारे बाद यही राजा बनेगा। तो ये दोनों के दोनों कथन सही है। पंद्रह का हमारा उत्तर जो है यहाँ, सॉरी ये कह रहा है कौन सा सही नहीं है ना, तो दोनों सही हो गए। इसका मतलब ना तो एक गलत है ना तो दो, दोनों में से कोई नहीं, तो दोनों सही हैं, इसका मतलब गलत कोई नहीं है। आगे देख लें हम लोग, तो यहाँ पर देखें साथियों, एक संगम युग में उरैयूर, यहाँ पर साथियों उरैयूर एक स्थान है साथियों, संगम काल में उरैयूर एक स्थान है जो तमिलनाडु के क्षेत्र में था। तो ये कह रहे हैं उरैयूर किसके लिए विख्यात था, ये आपसे जो पूछा जा रहा है। बहुत अच्छा सवाल साथियों, ये सॉरी, तो ये देखें हम लोग अगर यहाँ पर, तो यहाँ पर आपसे जो सॉरी यहाँ पर आपसे जो पूछे जा रहे हैं कि ये उरैयूर किसके लिए विख्यात था, संगम युग में उरैयूर ये किसके लिए विख्यात था, तो आप लोग यहाँ पर जानते हैं उरैयूर तमिलनाडु के तिरुचिनापल्ली में एक स्थान है जो सूती कपड़ों के लिए बहुत विख्यात था उस समय संगम काल में। तो उसी समय इसके बारे में पूछा जा रहा है उरैयूर किसके लिए विख्यात था, तो कपास के व्यापार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण केंद्र था ये उरैयूर। तो विकल्प नंबर यहाँ आपका बी हो जाएगा, तिरुचिनापल्ली में, तमिलनाडु में। आगे देखें तो यहाँ पर सत्रह वाले में जो हमसे पूछे जा रहे हैं, तो सत्रह वाले में भी वही हाल है, अभी जैसे मोढेरा वाला मैं बताया था। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको बता दे रहा हूं अभी एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा ये, एक मिनट थोड़ा सेट करने ले दीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये जब मैं पढ़ा था तो इसको भी हमें कह रहा है कौन सा सही नहीं है, तो हमें नहीं आ रहा था, तो हमारी नजर यहाँ पर पहुंची सबसे पहले कश्मीर के जो है ये जो राजतरंगिणी, कल्हड़ ने जो राजतरंगिणी नामक एक जो ग्रंथ लिखा है, कल्हड़ की राजतरंगिणी ये जो रचना है, तो यह जो है कश्मीर के हिंदू राज्य का इतिहास बताती है, मुस्लिम राज्य का नहीं। तो ये आपका जो है गलत हो गया। इसका मतलब पूछा कौन सा सही नहीं है, तो ये तीनों हमें पता हो या ना हो, यही हम मार देंगे हाँ भैया यही, क्योंकि ये फैक्ट है, बहुत प्रचलित फैक्ट है, इसलिए मैंने यहाँ पर कहा ये सबको आना चाहिए, जो भी पढ़ता है तो लगभग सभी को आता है। तो शुरुआत में आपको देता है कि बच्चे थोड़ा सा पढ़कर घबरा जाए और प्रश्न को छोड़कर भाग जाए, लेकिन कोई बच्चा जो है अंत तक नहीं जाता, एक पढ़ा नहीं आया, दो पढ़ा नहीं आया, तो उब कर उसको छोड़ देता है, सोचता है जाने दो, पता नहीं क्या है, नहीं समझ में आ रहा। तो नहीं, आप लोग थोड़ा सा लड़ना सीखिए, लड़ेंगे तो ये चीज को आप लोग जो है कवर कर लेंगे। तो यहाँ पर साथियों ये जो कल्हड़ की राजतरंगिणी रचना है, यह कश्मीर के हिंदू राज्य का इतिहास बताता है, हिंदू राज्य का।
तो इसे आप लोग बता दिए, मैं यही गलत था, यही आपका उत्तर हो जाएगा। बाकी इसको याद कर लीजिए। आर्यभट्टीय में बताया गया है कि सूर्य स्थिर है, पृथ्वी घूमती है, सही बात। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय दरबारी कवि थे, ये भी आप लोग जानते हैं, ये भी सही है। और बौद्ध भिक्षु नागसेन द्वारा लिखित मिलिंद पंधो ने नागसेन एवं हिंद यवन शासक मिनांडर के बीच वार्तालाप है। ये सब फैक्ट सही है अपनी जगह पर, आप लोग जानते हैं, हमसे गलत पूछा तो गलत डी है। अठारह में अगर हम लोग देखें तो साथियों अभी हम सफर, ये सड़क परिवहन मंत्रालय ने एक हम सफर एक नीति शुरू किया है, हम सफर नीति। यही कह रहे हैं ये किस मंत्रालय ने शुरू किया है, तो मैंने बता दिया अभी हम सब, ये सड़क परिवहन मंत्रालय ने शुरू किया है। विकल्प नंबर बी आपका उत्तर होगा। यह सड़क पर यात्रियों को विभिन्न प्रकार की सुविधाओं को बढ़ाने वाला ये जो है नीति है, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। उन्नीस में साथियों, यहाँ पर उन्नीस में देखिए, ये उन्नीस में क्या कहा जा रहा है, बहुत अच्छा सवाल है ये। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, विचार करके बताइए कौन सा हमारा सही है। तो पहला आप लोग पढ़ेंगे साथियों, इल्तुतमिश ने भारत में सल्तनत काल में सर्वप्रथम अरबी के सिक्के चलाए थे। यस, बिल्कुल सही। और आप लोग जानते हैं इल्तुतमिश को बगदाद के खलीफा से खिलअत का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ था, यहाँ कह दिया है नहीं हुआ था, तो ये गलत हो गया, क्योंकि साथियों जो बगदाद के खलीफा से इल्तुतमिश को एक खिलहत का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ था, जिसके बाद वह जो है एक वास्तविक राजा यानी वास्तविक जो है सल्तनत काल का ये राजा बना। तो ये खिलहत का प्रमाण पत्र क्या होता था साथियों? खिलहत का मतलब होता है एक राजाओं का, एक जो शाही राजा होते हैं उनका कपड़ा, उनका पोशाक अगर जिसको मिल जाता है, जैसे कोई अपना कपड़ा या अपना तलवार अपने को दे दिया, इसका मतलब वह उसे उत्तराधिकार बना रहा है। तो यही होता है, एक तरह का पोशाक होता है खिलहत का, तो यही है। तो उसको मिला था, तो यहाँ नहीं, नहीं रहना चाहिए था, तो ये गलत हो गया। तो ए आपका केवल उत्तर होगा क्योंकि सही पूछा है। आगे अगर हम लोग देखें बीस वाले में, तो बीस वाले में हमसे जो पूछ रहे हैं कथन कारण वाले हैं। अब यहीं से हमारा स्टार्ट हो रहा है करंट अफेयर्स के सवाल, कथन और कारण। तो बलबन ने अपने शासन काल को शक्तिशाली बनाया और सारी सत्ता अपने हाथ में केंद्रित कर लिया था। यस, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और बलबन ने सिजदा और पैबोस प्रथा की शुरुआत की थी। सिजदा का मतलब अपना सर जमीन पर रखकर प्रणाम करना, पैबोस मतलब राजा का कदम चूमना, कदम चूमकर उसका जो है प्रणाम करना या उनको जो है नमन करना। तो ये भी बलबन ने शुरू किया था, लेकिन इससे इसका कोई कनेक्शन नहीं है। दोनों बातें सही हैं, लेकिन एक दूसरे से ये कनेक्ट नहीं हो पा रही है, उसका कारण एक्सप्लेन नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब दोनों सही हैं और समुचित व्याख्या नहीं कर पा रहा है। तो बी हो जाएगा आपका बीस का बी। आगे हम लोग देखें इक्कीस में साथियों, ये जो क्या कह रहे हैं, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन है? तो साथियों बहुत ही चर्चा में था अभी, तो आप लोग जानते हैं महंत नित्यानंद गोपाल दास, विकल्प नंबर ये ए हो जाएगा। आगे हम लोग अगर देखें तो साथियों अभी हाल ही में होमी भाभा, ये होमी भाभा विज्ञान शिक्षा केंद्र, Tata Institute of Fundamental Research, तो जिसे टाइफर हम लोग कहते हैं शॉर्टकट में, तो टाइफर के प्रोफेसर सबिता लाडेस, सबिता लाडेस को ना, नाइहोम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किस पुरस्कार से? नाइहोम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है साथियों? केमिस्ट्री में मिला है सबिता लाडेस को नाइहोम पुरस्कार रसायन विज्ञान में काम करने के लिए। आगे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर जो दिया है हाल ही में किस शास्त्रीय नृत्य को सीखने के लिए प्रतिबंध हटा दिया है, तो आप लोग जानते हैं अभी हाल ही में एक छऊ नाम का पहले हमारे पास आठ शास्त्रीय नृत्य होते थे, कितने? आठ। तो अभी हाल ही में एक छऊ नाम का, ये छऊ नाम का एक शास्त्रीय नृत्य नौवां जोड़ा गया है, तो ये नौवां। अब हमारे पास कुल नौ शास्त्रीय नृत्य हो गए हैं, जैसे ये मोहिनी अट्टम, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, ओडिसी, मणिपुरी और ऐसे करके जो है, और एक उत्तर प्रदेश का कथक और सत्रिया, ऐसे करके कुल नौ नृत्य हो गए हैं। आप लोग पढ़ लीजिएगा इसके बारे में। तो यहाँ पर जो मोहिनी अट्टम है साथियों, हाल ही में मोहिनी अट्टम शास्त्रीय नृत्य को सीखने के लिए प्रतिबंध, लिंग प्रतिबंध हटा दिया है। साथियों ऐसा क्यों कह रहा है? क्योंकि साथियों अभी जो है एक केरल में साथियों एक डीम्स विश्वविद्यालय है, उसका नाम है डीम्स, डीम्स विश्वविद्यालय। वहां पर लड़कियों को यह जो है मोहिनी अट्टम सीखने पर मनाही थी, लेकिन अब यहाँ लिंग प्रतिबंध को हटा दिया गया है, लड़की लड़का सब सीख सकते हैं। तो विकल्प नंबर ये ए हो जाएगा, मोहिनी अट्टम का प्रतिबंध लगा था, इसे ही हटा दिया गया। आगे देखें हम लोग चौबीस में, तो चौबीस में साथियों ये अभी चर्चा में था, हाल ही में लाल सागर, लाल सागर के उत्तरी भाग में सिनाई प्रायद्वीप, कौन सा प्रायद्वीप साथियों? ये सिनाई प्रायद्वीप से पूर्व में, यानी लाल सागर के उत्तरी भाग में सिनाई प्रायद्वीप है और सिनाई प्रायद्वीप के पूर्व में अरब, अरबी मुख्य भूमि से लगा हुआ पश्चिम में एक बहुत बड़ी खाड़ी है, उसी खाड़ी का नाम बताना है। इस खाड़ी के किनारे चार देश तटस्थ है, मिस्र, इजराइल, जॉर्डन और सऊदी अरब। तो ये तो आपको ऐसे ही बढ़ाने के लिए ले दे दिया, आपसे पूछ रहा है वही सिनाई प्रायद्वीप के पूर्व में अरब मुख्य भूमि के पश्चिम में एक कौन सी खाड़ी है? तो साथियों वो अकाबा की खाड़ी है, विकल्प नंबर ये ए हो जाएगा, अकाबा की खाड़ी यही है। तो यही इसी के बारे में पूछ रहे हैं, तो विकल्प नंबर आपका चौबीस का ए हो जाएगा। आगे देख लें हम पच्चीस में, तो साथियों ये भी अभी चर्चा में था, मोयार घाटी। मोयार घाटी साथियों ये पश्चिमी घाटी में है, जो खास करके ये जो केरल और तमिलनाडु के क्षेत्रों में बसा हुआ पश्चिमी घाट में है ये। तो मोयार घाटी जंगल में गंभीर रूप से, मोयार घाटी जंगल में गंभीर रूप से लुप्त, लुप्त प्राय जीप्स गिद्ध, कौन सा गिद्ध साथियों? जीप्स गिद्धों की सबसे बड़ी घोंसले वाली कॉलोनी है। यह किस बायोस्फीयर रिजर्व में स्थित है? तो साथियों यह नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में स्थित है। विकल्प number B Nilgiri biosphere reserve साथियों, जैसे कुछ कर्नाटक का क्षेत्र और केरल और तमिलनाडु के क्षेत्र यानी पश्चिमी घाट वाले क्षेत्रों में ये नीलगिरी है, जो इस तरह का एक पहला जो है, जो ये एक तरह का बायोस्फीयर रिजर्व है। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका। तो एक ये प्रश्न है, शिकायत निवारण आकलन सूचकांक निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया गया? तो प्रशासनिक सुधार और लोक सेवा शिकायत विभाग के द्वारा जारी किया गया। नाम से ही लग रहा है, सी हो जाएगा आपका। आगे देख ले हम लोग 27 में। तो साथियों अभी यहाँ पर एक ये चर्चा में था, ये सत्ताईसवां वाला प्रश्न अभी आप जानते हैं। तो इनको जो है एक, एक समाज सुधारक थे साथियों जगन्नाथ शंकर सेठ, उन्हीं के नाम पर ये जो मुंबई का सेंट्रल Railway स्टेशन है इसका नाम हटाकर ये Jagannath, Jagannath Shankar Seth central railway station कर दिया गया है। तो यही है विकल्प नंबर बी। तो ये जगन्नाथ शंकर सेठ जो है साथियों, इन्हों जो है एक मैंने बताया ना, इन्हें मुंबई का वास्तुकार कहा जाता है, बंबई का वास्तुकार कहा जाता है इन्हें। तो इन्हीं के एक तरह के ये शिक्षा भी थे, समाज सुधारक भी थे, इन्हीं के नाम पर ये मुंबई सेंट्रल Railway का नाम किया गया। आगे अगर हम लोग देखें 28 वाले में, तो हाल ही में किस संस्था ने आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम के तहत वोकल फॉर लोकल पहल शुरू किया है? तो साथियों नीति आयोग ने, थिंक टैंक जिसे हम लोग कहते हैं, विकल्प नंबर ये सी। आगे अगर हम लोग देखें ये उनतीसवां में, हाल ही में पीएम सूरज पोर्टल, कौन सा पोर्टल साथियों? पीएम सूरज पोर्टल। ऐसे लग रहा है ये सूरज से संबंधित है तो सोलर एनर्जी से संबंधित होगा। तो कुछ लोग जो है इसका बिना पढ़े जो है धड़ाम से मार देंगे इसको वाले पर, नवीनी, नवीन एवं नवीकरणीय मंत्रालय के द्वारा। लेकिन पहले प्रश्न को पढ़िए तो आ जाएगा। अभी पीएम सूरज पोर्टल लॉन्च किया गया, इसका कार्यान्वयन कौन सा मंत्रालय कर रहा है? तो साथियों इसका कार्यान्वयन जो है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय कर रहा है। तो आप लोग को लगा होगा सर ये किससे संबंधित है? ये वो जो वंचित वर्ग के लोग हैं, गरीब तबके के लोग हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, उनके पास पैसा नहीं है, तो उनको एक लाख रुपया तक जो है ये लोन देने का प्रावधान है सूरज पीएम पोर्टल योजना के तहत। आगे देखें हम लोग ये सी हो जाएगा हमारा। आगे देखें साथियों, गजब का सवाल है ये। अभी मलेरिया जो है अफ्रीका के जो है बहुत तेजी से फैला हुआ है, भारत में भी यही समय है फैलने का। तो याउंडे घोषणा, याउंडे घोषणा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो साथियों अफ्रीकी देशों में मलेरिया को हटाने के लिए, तो अफ्रीकी देशों में ये मलेरिया को खत्म करने के लिए, तो मैंने बताया ये मलेरिया, तो विकल्प नंबर ये आपका यहाँ डी हो जाएगा। अफ्रीकी देशों में खासकर मलेरिया बड़े स्तर पे पाई जाती है। विश्व के लगभग 90 परसेंट से ऊपर मलेरिया जो है अफ्रीकी महाद्वीप में ही पाए जाते हैं। अफ्रीकी महाद्वीप में एक देश है साथियों कैमरून, कैमरून, कैमरून की ही राजधानी है याउंडे। यहाँ जो नाम लिखा है याउंडे, ये कैमरून की राजधानी है। इसी राजधानी मलेरिया बहुत बड़े लेवल पर पाई गई है। इसी मलेरिया को खत्म करने के लिए लोगों की बहुत तेजी से जाने जा रही है। तो इसी को खत्म करने के लिए यह जो है याउंडे घोषणा किया गया है, जो है इसको खत्म करने के लिए। तो इसका मतलब यही है अफ्रीकी देशों में मलेरिया उन्मूलन से संबंधित। आगे देख लिया जाए अगर, ये इकतीस में हाल ही में चर्चा में आया सेकंड थॉमस शोल, चर्चा में आया सेकंड थॉमस शोल क्षेत्र कहाँ है? तो सेकंड थॉमस शोल क्षेत्र साथियों यह दक्षिणी चीन सागर में है। तो विकल्प नंबर यह बी हो जाएगा हमारा, दक्षिणी चीन सागर में। आगे देखें हम लोग, तो वर्ष 2023 का साहित्य अकेडमी पुरस्कार अंग्रेजी भाषा के उपन्यास के लिए किसे दिया गया? तो सर ये नीलम सरन गौर को दिया गया। विकल्प नंबर यह सी हो जाएगा। 2023 का साहित्य अकेडमी पुरस्कार अंग्रेजी भाषा का, याद रहे अंग्रेजी उपन्यास के लिए नीलम सरन गौर को दिया गया है। आगे देखें हम लोग, ये तैतीस में अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस, गजब का सवाल है ये, ऐसे सवाल थीम्स पर आधारित पूछे जाते हैं। अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस आप लोग जानते हैं 8 मार्च को मनाया जाता है और इस साल जो 8 मार्च चौबीसवां जो 2024 का अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया, इसकी थीम के बारे में पूछा जा रहा है कि इसकी थीम क्या है। इसकी थीम यही है साथियों, महिलाओं में निवेश, प्रकृति में तेजी लाना, यानी महिलाओं से संबंधित जो है कार्यक्रमों में ज्यादा से ज्यादा निवेश करना और प्रगति में तेजी लाना, यही इसका विषय है। बी हो जाएगा तैंतीस का बी। आगे अगर हम लोग देखें चौंतीस वाले में, तो इसमें क्या पूछ रहे हैं, उन्नति 2024, उन्नति 2024 योजना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो यह उन्नति 2024 योजना ये किससे संबंधित है? तो पूर्वोत्तर भारत में औद्योगिकरण, यानी जो नॉर्थ ईस्ट वाले जो देश हैं वहां पर औद्योगिकरण से संबंधित, वहां पर औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए यह जो है जो है यही शुरू किया गया उन्नति 2024 योजना।
आगे देखें हम लोग पैंतीस में, हाल ही में भारतीय भारतीय नौसेना ने अपना पहला स्वतंत्र मुख्यालय नौसेना भवन कहाँ स्थापित किया है? तो साथियों अभी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दिल्ली में नौसेना भवन का उद्घाटन किया गया है। तो ये किससे संबंधित है? यह भारत का ये अपना पहला स्वतंत्र मुख्यालय होगा भारतीय नौसेना ने, मतलब नौसेना का, ये भारतीय नौसेना का ये अपना स्वतंत्र मुख्यालय होगा। अब किसी के अंडर में उसका मुख्यालय नहीं रहेगा। तो इसका नौसेना भवन का उद्घाटन किया गया दिल्ली में, किसके द्वारा? राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री के द्वारा। ये देखें हम लोग विश्व जल दिवस 2024 की थीम क्या है? तो विश्व जल दिवस साथियों मनाया जाता है, हम लोग जानते हैं, बहुत ही प्रचलित है ये, आ, काफी प्रश्न इस टाइप के पूछे जाते हैं। 22 मार्च को, 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। तो इस साल जो विश्व जल दिवस मनाया गया इसकी थीम पूछ रहे हैं क्या है इसकी थीम। साथियों आप लोग जानते हैं, अभी एक चर्चा में आया था कि अब की बार जो हाहाकार मचने वाली है पूरे विश्व में वो जल के लिए मचने वाली है, क्योंकि जल का जिस तरीके से दोहन किया जा रहा है, जिस तरीके से कमी देखी जा रही है, तो अगला जो है हाहाकार ये जल के लिए ही होगा। तो यही इसी पर आधारित है, समृद्धि और शांति के लिए जल। तो विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा, विकल्प नंबर बी, यही इसकी थीम थी 2024 में जो मनाया गया। आगे देखें तो संयुक्त राष्ट्र प्रायोजित वार्षिक विश्व भूखमरी, संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रायोजित वार्षिक विश्व भूखमरी रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत किस स्थान पर है? तो साथियों ये संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रायोजित विश्व खुशहाली, सॉरी सॉरी मैं गलत पढ़ दिया, इस समय भूखमरी सूचकांक अभी आया है साथियों, तो मेरे दिमाग में वही था। तभी जो है भारत आप लोग जानते हैं 2023 वाले में जो है भारत जो है जो पिछली साल था तो भूखमरी का, मैं एक्स्ट्रा दूसरा बता रहा हूँ, इससे संबंधित नहीं है, तो भारत एक सौ ग्यारहवें नंबर पर था साथियों भूखमरी के मामले में, लेकिन इस साल कुछ सुधार हुआ है तो भारत 105वें स्थान पर आ गया है वर्ल्ड हंगर इंडेक्स में। तो वही मेरे दिमाग में था तो मैं पढ़ दिया था। तो यहाँ पर सही एक प्रश्न आपसे पूछ रहा है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रायोजित वार्षिक विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत किस स्थान पर है? तो साथियों 126वें स्थान पर है। तो विकल्प नंबर डी ये आपका सैंतीसवां का स्थान, एक सौ तिरालीस देशों में, एक सौ तिरालीस देशों में भारत 126वें स्थान पर है, यानी 125 देश ऐसे हैं जो भारत से ज्यादा खुशहाल है। आगे देखें अड़तीस में, हाल ही में ऑपरेशन इंद्रावती को भारत ने किस देश में लॉन्च किया है? तो साथियों भाई ऑपरेशन इंद्रावती नाम ही है, इंद्रावती नाम से ही लग रहा है हाँ इसे भारत ने ही लॉन्च किया है। तो यह हैती में लॉन्च किया गया। हैती क्या है? आप लोग नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका देखेंगे तो उसके जहां मध्य अमेरिका है तो उसके थोड़ा सा बाहर देखेंगे दाहिने तरफ अगर मैप में, तो आपको एक हैती दिखाई देगा कैरेबियन द्वीप में, यहीं पर है ये। तो विकल्प नंबर बी ये देख लें हम लोग। आगे देखें थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से किन संस्थानों ने, किन संस्थानों ने संयुक्त रूप से, संयुक्त रूप से भारत रोजगार रिपोर्ट 2024 शीर्षक से एक रिपोर्ट प्रकाशित की है? तो कौन सी ऐसी संस्था है जिन्होंने भारत रोजगार रिपोर्ट 2024 टाइटल से एक रिपोर्ट जारी किया गया है, ये आपको बताना है। तो साथियों दो इसमें संगठन मिलकर जारी किए गए हैं, ये आप लोग अभी अभी पढ़ा होगा, इसके बारे में बहुत ज्यादा चर्चा में था। अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन और मानव विकास संस्थान, यही दो संस्थाएं जो है, जो है ये मिलकर ये भारत रोजगार रिपोर्ट 2024 जारी किए हैं। रोजगार से संबंधित जो है इसमें चीजों को दिखाया गया है, रोजगार का स्तर क्या है उसके बारे में। तो साथियों यहाँ पर 40 वाले में कह रहे हैं स्वेज नहर के लिए एक वैकल्पिक मार्ग के भाग के रूप में प्रस्तावित बेन गुरियन कैनाल किस देश में स्थित है? तो वैकल्पिक मार्ग के रूप में अभी ये चर्चा में था, बेन गुरियन कैनाल नहर, बेन गुरियन नहर या कैनाल किस देश में स्थित है? तो चार देशों के नाम आपको दिए गए हैं, तो इसमें इजराइल में है साथियों, विकल्प नंबर ये डी हो जाएगा, इजराइल में। तो 1960 के दशक में यह जो है बेन गुरियन नहर परियोजना की एक तरह से अवधारणा, एक कंसेप्ट आया था, तो उसी से संबंधित है ये, अलग मार्ग के रूप में, वैकल्पिक मार्ग के रूप में है। तो यहाँ पर 41 वाले में जो पूछ रहे हैं तो कह रहे हैं साथियों दो कथन लिखा है, दोनों कथनों में से कौन सा सत्य है उसे पढ़कर बताना है हमें। तो पुर्तगाली समुद्री साम्राज्य को एस्तादो द इंडिया कहा जाता था, पुर्तगाली समुद्री साम्राज्य को एस्तादो द इंडिया कहा जाता था, यस बिल्कुल सही है ये। और सबसे अंत में आप लोग जानते हैं विदेशी शक्तियों के मामले में स्वतंत्र भारत में सबसे अंत में पुर्तगीज नियंत्रण समाप्त हुआ है। पुर्तगाली सबसे पहले आए थे, आप लोगों को पता है, और ये सबसे अंत में गए भी थे। तो दोनों के दोनों बातें सही हैं, तो आपका उत्तर सी हो जाएगा। तो साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर ये ट्वेंटी फोर्टी टू देखते हैं। देखें इसमें क्या कह रहे हैं आपसे, कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन बंगाल में द्वैध शासन के संदर्भ में सत्य है। तो आप लोग जानते हैं साथियों बंगाल में द्वैध शासन का जनक रॉबर्ट, रॉबर्ट क्लाइव था। इन्होंने 1765 में जब बक्सर का युद्ध उन्होंने अंग्रेजों ने जीता तो 1764 में जीता, तो उसके बाद 1765 में ये बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत हुआ। तो द्वैध शासन क्या था साथियों, जैसे ये मीर कासिम के बाद जब उसका बेटा जब सत्ता पर आया तो इन्होंने वहाँ का उसको नाम मात्र का राजा बनाया और उससे काफी सारी प्रमुख शक्तियाँ वापस ले लिए। तो इसका मतलब यही था साथियों, इसका अभिप्राय था कि निजामत की शक्ति ब्रिटिश कंपनी के पास और उत्तरदायित्व नवाब के पास रह जाना। लेकिन यानी जो शक्तियाँ अंग्रेज ले लिए थे, जैसे वित्त प्रशासन, उसकी कोई जवाबदेही नहीं थी और जो जवाबदेही वाली थोड़ी बहुत शक्ति थी वो नवाब के पास रखे थे। तो यही है विकल्प नंबर ए आपका बंगाल में द्वैत शासन से संबंधित है। उससे संबंधित आपको और अगर कोई पूछे तो 1765 में यह आया था और ये 1772 में समाप्त हो गया था। और अगर पूछे तो जनक कौन था? रॉबर्ट क्लाइव था। आगे चले हम लोग देखें किस युद्ध के बाद हुआ था। उन्होंने बक्सर का युद्ध जो 1764 में यह जीते थे, इसके बाद से। आगे देखें, देखें यहाँ पर एक गजब का सवाल इसी से संबंधित दिया है। अगर आप हमारी बातों को सुने होंगे तो यहाँ पर इसे कर लेंगे। देखें तीन साथियों हमें दिया है, एक तरफ हमें मतलब मैचिंग दिया है, बताना है कौन सा सही है। तो कौन सा युग्म सुमेलित है इसे हमें बताना है। एक तरफ आपको युद्ध दे दिया है पहली सूची में, दूसरी सूची में उससे संबंधित संधि है। तो हमें बताना है कौन सा युद्ध किस किस संधि से संबंधित है। आप लोग को मालूम होना चाहिए। प्रथम कर्नाटक युद्ध एक्सला शैपेल के संधि से हुई थी। प्रथम कर्नाटक युद्ध, इसके बारे में आप लोगों ने जाना होगा। ये प्रथम ये जो है 1748 से हुआ था, ये एक्सला शैपेल संधि प्रथम कर्नाटक युद्ध के तहत। तो ये वाला तो बिल्कुल सत्य है, इसमें कोई दाग नहीं है। और दूसरा साथियों जो हुआ था, ये द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो संधि हुआ था, पेरिस नहीं पांडिचेरी की संधि हुआ था। तो यहाँ पेरिस की जगह यहाँ पांडिचेरी होना चाहिए था साथियों, पांडिचेरी। और जो तीसरा कर्नाटक युद्ध हुआ था उसमें पेरिस था। और ये प्लासी का युद्ध के बाद साथियों जो संधि हुई थी, तो ये पलासी के युद्ध के बाद इलाहाबाद की संधि नहीं हुई थी। बक्सर की युद्ध के बाद जो है, जो त्रिगुट सेना हारी थी और अंग्रेजों के त्रिगुट सेना थी इधर और उधर एक अंग्रेजों की सेना थी, त्रिगुट सेना हार गई थी, उसके बाद इलाहाबाद की संधि हुई थी। तो बक्सर, बक्सर की संधि के बक्सर युद्ध के बाद हुआ था। तो ये वाली बात हमारी यहाँ पर गलत हो गई और ए भी गलत हो गया, तो केवल ए सही हमारा सी हो जाएगा उत्तर हमारा, केवल सी, तिरालीस का सी हो जाएगा। आगे अगर हम लोग देखें तो साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर ये चौवालीस देखते हैं। इसमें आपसे क्या पूछा जा रहा है साथियों, ये मुगल दरबार में आने वाले ब्रिटिश प्रतिनिधियों का कालक्रम पूछा है साथियों। तो आपको बताना है सबसे पहले कौन सा जो है ब्रिटिश प्रतिनिधि आया, उसके बाद कौन आया, उसके बाद कौन आया, ये हमें ऑर्डर में सेट करना है। तो साथियों जहांगीर के दरबार में ये दोनों आए थे, आप लोगों को इतना तो पता होगा, बहुत से आप लोगों ने पढ़ा होगा। विलियम हॉकिंस पहले आया था। ये साथियों, ये जो विलियम हॉकिंस आया था, ये 1608 में आया था, ये जहांगीर के दरबार में, और उसके बाद ये भी जहांगीर के दरबार में आया था, ये 1615 में आया था ये। ये 1615 में ये आया था, और उसके बाद साथियों, ये तो फर्रुख सियार के शासनकाल में आया था, आप लोग जानते हैं, उत्तर मुगल सम्राट जो होते हैं, जो उसमें है ये फर्रुख सियार तो उसमें आया था, इसका मतलब ये उसमें है 1715 में। तो यहाँ इसका मतलब यही आर्डर हमारा सेट हो रहा है, एक दो तीन, यही सत्य है। आगे देखें हम लोग, यहाँ देखें अगर हम लोग 45 में देखते हैं तो यहाँ जो हमसे पूछा जा रहा है, विलियम बेंटिक ने प्रांतीय न्यायालय समाप्त कर कमिश्नरीय, कमिश्नरियों का न्यायालय किया था। यह साथियों इसमें बिल्कुल सत्य है। विलियम बेंटिक ने जो है वो विलियम बेंटिक ने प्रांतीय न्यायालय को बैन करके कमिश्नरी प्रणाली जो है, कमिश्नरेट सिस्टम जो है वो शुरू किया था। ये बिल्कुल सत्य है। और यहाँ लिखा है कि दूसरे में कार्नवालिस के समय कई राज्यों पर सहायक संधि लागू की गई। साथियों यही तो गलती कर दिया इसने। सहायक संधि साथियों लॉर्ड वेलेजली ने लेकर आया था, ये कार्नवालिस से संबंधित नहीं है। कार्नवालिस का एक प्रमुख काम है साथियों, पुलिस व्यवस्था में बहुत बड़ा सुधार लाया था और जो अस्थायी बंदोबस्त लेकर आया था। ये सहायक संधि यहाँ पर जो है साथियों, ये सहायक संधि जो है लॉर्ड वेलेजली लेकर आया था, कार्नवालिस नहीं, तो ये गलत हो जाएगा दूसरा आपका। तो आपका उत्तर केवल ए हो जाएगा। पूछ रहे हैं कौन सा सत्य है, तो केवल 45 का कथन एक सत्य है। आगे चल दे हम लोग 46 का देखते हैं। तो 46 में साथियों जो हमसे पूछा जा रहा है, क्या गजब का सवाल है, ध्यान दीजिएगा, इतना बड़ा सवाल है, एक झटके में आप इसे लंगड़ा कर देंगे। देखते हैं क्या कर रहा है। कौन सा घटना कार्नवालिस के शासनकाल से संबंधित है। यहाँ चार घटनाएं दी गई हैं, इन्हीं चारों घटनाओं का आप अच्छे से ऑब्जर्व, अवलोकन करके अच्छे से पढ़कर बताना है कौन सा उत्तर सही है, यानी सही कौन सा है, जो कार्नवालिस के शासनकाल से संबंधित है वही सही होगा। तो आप लोग यहाँ पहली जो घटना दी गई है, बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना, इसके बारे में आप लोगों ने खूब पढ़ा होगा, बहुत ही पॉपुलर फैक्ट है साथियों, इसमें कोई मतलब वो नहीं है। सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी साथियों। आप लोग जानते हैं सत्रह सौ चौरासी में वारेन हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग के शासनकाल में, वारेन हेस्टिंग के शासन, वारेन हेस्टिंग ने सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना करवाया था बंगाल में। तो इसका मतलब ये कार्नवालिस से संबंधित नहीं है, तो ये उत्तर में नहीं होना चाहिए क्योंकि हमें सही पूछ रहा है। तो जहां जहां एक होगा उसे हटा दीजिए, वही आपका उत्तर बच जाएगा। ऑप्शन बी केवल बच रहा है आपका, अपने आप हो गया। हमें केवल एक फैक्ट यहाँ पर मालूम था साथियों, सिर्फ हम एक घटना से अच्छे से परिचित थे, इसी के आधार पर हमने उत्तर को निकाल लिया हमारा उत्तर क्या होगा। अब ये बाकी तीन हमको आते हैं या नहीं आते हैं वो मतलब नहीं है, लेकिन हमने केवल एक जानकारी से उत्तर को निकाल लिया। फिलहाल ये तो कार्नवालिस से संबंधित नहीं है बंगाल, ये तो वारेन हेस्टिंग्स से संबंधित है, तो यही गलत हुआ। और बाकी ये तीनों अपनी अपनी जगह पे सत्य हैं। भारत में सिविल सेवा की शुरुआत किया था कार्नवालिस से, श्रीरंग, श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी और अस्थायी बंदोबस्त का क्रियान्वयन किया था, ये तो मैं पहले आपको बताया। तो ये तीनों संबंधित है और ये पहला गलत था, उसी के आधार पर उत्तर आपका बी होगा। सैंतालीस का अगर हम देखें साथियों तो इसमें भी आप लोग देख सकते हो, मैंने बताया था ना कि आप पढ़ते जाना, आप पढ़ते जाओगे तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा वही आपको उत्तर बता देगा। देखें, कथनों में से कौन सा कथन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन औपनिवेशिक काल में सिविल सेवा के विकास के संदर्भ में असत्य है? तो सिविल सेवा के विकास के संदर्भ में असत्य यानी गलत कथन क्या है उसे बताना है। तो साथियों गलत कथन आप लोग यहाँ पर जब पहला वाला पढ़ेंगे तो गलत बताना है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। तो सर रॉस बार्कर की अध्यक्षता में पहले लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई। यस साथियों, सर रॉस बार्कर की अध्यक्षता में पहले लोक सेवा आयोग यानी UPSC की स्थापना की गई थी, तो ये बात बिल्कुल सत्य है। लेकिन हमें असत्य बताना है जो गलत है, तो ये तो गलत नहीं है, तो सही है। दूसरा अगर हम लोग पढ़ते हैं तो 1923 में गठित रॉयल कमीशन इससे संबंधित है जी। उन्नीस सौ मतलब तेईस में जो रॉयल कमीशन गठित हुई थी वो यही सिविल सेवा से ही संबंधित थी, ये भी तो सही है। अगला अगर हम लोग देखें, लॉर्ड लिटन, लिटन के काल में सिविल सेवा परीक्षा के अभ्यर्थियों की अधिकतम उम्र बढ़ाई गई थी। नहीं साथियों, उम्र घटाई गई थी। जो सिविल सेवा के लिए जो 21 साल से उसकी उम्र 19 साल कर दिया गया था, तो 21 साल से घटाकर 19 साल कर दिया गया था, यानी बढ़ाई नहीं गई थी, घटाई गई थी। तो यही गलत हो गया और गलत ही आपका उत्तर हुआ क्योंकि हमसे असत्य पूछा है, तो आपका उत्तर सी हो जाएगा क्योंकि प्रथम दोनों सत्य हैं और सी वाला ही असत्य है। आगे अगर हम लोग देखें, आगे अगर हम लोग देखते हैं 48 में, तो ब्रिटिश काल में ठगों एवं पिंडारियों ठगों एवं पिंडारियों से युद्ध के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो ठगों एवं पिंडारियों से युद्ध के संबंध में विचार करना है और विचार करके हमें बताना है कि कौन सा कथन हमारा सत्य है। अब हम लोग जब यहाँ पहला वाला पढ़ रहे हैं तो साथियों पहले वाले में जो हमसे पूछे जा रहे हैं विलियम बेंटिक के शासनकाल में स्लीमैन के नेतृत्व में ठगी प्रथा का अंत किया गया। जी साथियों बिल्कुल सही है, ये विलियम बेंटिक के काल में स्लीमैन के नेतृत्व में ठगी प्रथा का अंत किया गया। जो ठगी प्रथा थी, लोगों को ठगने का काम, ये इसका अंत किया गया लीगल रूप से। और पिंडारियों का दमन लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में किया गया। यस, ये भी बात सही है, तो आपका उत्तर सी हो जाएगा। एक और दो दोनों कथन सत्य हैं। आगे देखें हम लोग उनचास में साथियों क्या कहा जा रहा है। उनचास में साथियों क्या कह रहे हैं, रेले कमीशन शिक्षा से संबंधित था। तो रेले कमीशन साथियों ये शिक्षा से संबंधित था, ये बिल्कुल सही है। रेले आयोग की स्थापना 1902 में हुई थी, यह विश्वविद्यालय में स्थिति का अध्ययन करने के लिए किया गया था, तो ये बात सही है। और बटलर कमीशन देसी राज्यों से संबंधित था, ये भी बात सत्य है साथियों, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। 1927 में बटलर कमीशन की गठन हुआ था, तो मैं इसका डेट अगर बता दूं तो इसका डेट आपको मैं बता दिया, 1902 में ये गठित हुआ था रेले कमीशन, और 1927 में यह बटलर कमीशन गठन का हुआ था। तो ये भारत सरकार के भारतीय राज्यों के बीच ये संबंधों को बेहतर बनाना था एक, तो एक तरह से केंद्र राज्य संबंधित उस समय का था, तो यानी ये देसी राज्यों से संबंधित था। दोनों कथन सत्य हैं, सी आपका उत्तर हो जाएगा। आगे देखें, आगे अगर हम लोग 50 वाले में देख रहे हैं तो यहाँ पर साथियों आंग्ल मराठा युद्ध के संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं। आंग्ल मराठा युद्ध के संदर्भ में, अब इन्हीं दोनों को पढ़कर हमें असत्य को बताना है। यहाँ ध्यान रखिए, अगर थोड़ा सा यहाँ अगर गड़बड़ हुए, आप यहाँ मार्किंग नहीं किए तो आप आता हुआ प्रश्न को उल्टा समझकर गलत कर देंगे। तो देखें यहाँ पर पहला कह रहे हैं कि पुरंदर की संधि द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध के संबंध में, आ, मतलब पुरंदर की जो संधि हुई थी, कौन सी संधि, यहाँ पर मैं थोड़ा सा मार्किंग कर दूं। जो पुरंदर की संधि हुई थी साथियों, वो कह रहे हैं कि द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित है। तो साथियों यह द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध नहीं से, यह प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित है। तो यहाँ पर यह प्रथम होना चाहिए था, इसका मतलब ये गलत हो गया, सही नहीं है। और दूसरा कह रहे हैं यह बेसिन की संधि, कौन सी संधि साथियों, यह बेसिन की संधि कह रहे हैं प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित था। तो साथियों यह दूसरे आंग्ल मराठा युद्ध से, जो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध था उससे संबंधित था, तो यानी दोनों उल्टा दे दिया, इसका प्रथम यहाँ रहना चाहिए था, द्वितीय वहां पर, यानी ये द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित था। तो इसका मतलब दोनों गलत हो गए। तो कह रहे हैं कौन सा असत्य है, तो दोनों असत्य है, दोनों के दोनों, ए और सी दोनों। आगे देखा जाए देखें, इक्यावन में करें, निम्नलिखित वर्षों में से कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ? तो बिल्कुल साफ साफ प्रश्न है, कई बार आप लोग इसे सॉल्व किए होंगे। ये 1986 में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम आया था पर्यावरण को बचाने के लिए, तो ये था छियासी। आगे देखा जाए तो यहाँ पर जो बावन वाले पूछ रहे हैं, सौर विकिरण का सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? सोलर रेडिएशन की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है ये बताना है। का, कार्बन चक्र में, हाइड्रोजन चक्र में, जल चक्र में। तो साथियों जल चक्र में, जल चक्र ही होता है, पृथ्वी पर जल आता है भाप बनकर सोलर रेडिएशन से फिर जाता है, तो ये सबसे बड़ी भूमिका इसकी सोलर रेडिएशन की यह जल चक्र में होती है। जल चक्र आप लोग समझ गए, जैसे बर्फ हो, बर्फ को पिघल पानी हो जाना, पानी का जो है वो भाप बन जाना, फिर जो है फिर जो है वर्षा के बूंद के रूप में नीचे आना, यही होता है इसका साइक्लिक। सी हो जाएगा बावन का सी। आगे देखें, सतत विकास के लिए आवश्यक है क्या? सतत विकास के लिए यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए आवश्यक क्या है कि जैविक विविधता का संरक्षण हो। साथियों यस, आप लोग सतत विकास के बारे में पढ़े होगा, जब आपको गुरुजी पढ़ाए होंगे डिटेल से, तो यही बताए होंगे भाई यही हम लोग विकास को इस तरह से करें तो हम अपनी पीढ़ी की आवश्यकताओं को आसानी से पूर्ति कर ले और आने वाली पीढ़ियों के लिए भी संसाधन बचा कर रखें। तो यही आपको गुरुजी बताए होंगे। तो इसमें जैविक विविधता का संरक्षण की बात किया गया है, प्रदूषण को नियंत्रण यानी उसमें इस तरह से विकास करें, जैविक विविधता को खतरा भी न पहुंचे, प्रदूषण को भी खतरा न पहुंचे, निर्धनता को भी घटाना, तो ये सब बातें जो है ये यानी डी हो जाएगा, सतत विकास के लिए उपरोक्त सभी बातें सत्य हैं। आगे देखें हम लोग, पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को क्या कहते हैं? साथियों वायुमंडल और क्या, विभिन्न प्रकार की गैसों के जो मिक्सचर होता है वो जिससे हम घिरे हुए हैं वायुमंडल। तो सी हो जाएगा हमारा चौवन का, ये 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 क्या हो जाएगा हमारा चौवन का सी। आगे देखें हम लोग पचपन में, निम्नलिखित में से कौन सा कारक पेड़ पौधों का नहीं है? तो चार ऑप्शन, चारों विकल्पों में से पढ़ बताना है कौन सा कार्य पेड़ पौधों का नहीं है। यहाँ नहीं पर जरूर ध्यान दीजिए, तो कौन सा कार्य नहीं है? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 का अवशोषण करते हैं, यस करते तो हैं, ये तो सही है, लेकिन हमें गलत बताना है। यहाँ आपको एक, एक मतलब एक आंख आपकी यहाँ विकल्प पढ़ते समय रहना चाहिए और एक आंख आपकी यहाँ नहीं नहीं जो लिखा है या है कि नहीं है यहाँ रहना चाहिए, क्योंकि ऐसे प्रश्न देखने में तो छोटे होते हैं, लेकिन आप जरा सा भी इधर उधर हुए तो आपको लगेगा कि आप उलट देंगे, तो उलट देंगे तो आपका अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, विकल्प में आप गलत कर देंगे, आपकी जो मार्किंग करते हैं गोला भरने वहां आपकी गलती हो जाएगी। तो छोटे प्रश्नों में यही आप लोग ज्यादातर ध्यान दिया करिए। तो कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण में होता है, यस होता है। शोर यानी जो जो विभिन्न प्रकार की शोरगुल है उसे भी अवशोषण करते हैं, इसीलिए सड़कों के किनारे हरित पर्यावरण को बढ़ावा दिया जाता है। जो वहां पर हॉर्न वगैरह हैं उनकी आवाजों को अवशोषण करे। वायु प्रदूषण, साथियों वायु को प्रदूषण नहीं, वायु को स्वच्छ करने में होता है, तो यहाँ पर ये गलत लिख दिया, यानी कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण भी करता है, ध्वनि का अवशोषण भी करता है, ऑक्सीजन भी छोड़ते हैं पेड़ पौधे, ये तीनों करते हैं, तो इसका मतलब सी नहीं करते हैं। वायु प्रदूषण नहीं करता मेरे भाई, पेड़ पौधे वायु प्रदूषण करेंगे, वो तो वायु को स्वच्छ करते हैं ना, तो सी हो जाएगा, सी पेड़ पौधों का काम नहीं है। आगे देखें, अपक्षय, अपक्षय आप लोग जानते हैं कोई चीज धीरे धीरे क्षय हो जाना, धीरे धीरे वो अपक्षय होता है, जैसे पत्थर मिट्टी कोई धीरे धीरे ऊपरी सतह से वो उसका क्षय होने लगे, तो अपक्षय का विचार संबंधित किससे है? तो किससे है साथियों अपक्षय का विचार आप लोग इसमें बताना है। इसमें दिया है कि पृथक हुए पदार्थों का संग्रह, तो इससे तो नहीं है। मौसम में दैनिक परावर्तन एक प्राकृतिक क्रिया है जो चट्टानों को सूक्ष्म कणों में विभक्त करती है, यही है अपक्षय। विकल्प नंबर ए, कौन सी क्रिया है? प्राकृतिक क्रिया है, चट्टानों को सूक्ष्म यानी छोटे छोटे कणों में भुरभुरे के रूप में तोड़ती है धीरे धीरे, तो यही है अपक्षय। आगे देखें हम लोग सत्तावन में, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय साथियों कहाँ है ये पूछ रहा है आपको। चार विकल्प दिए, कैनबरा, एम्स्टर्डम, ओटावा, नागासाकी। तो जो साथियों यहाँ पर आपका आंसर होना चाहिए, सही आंसर एम्स्टर्डम में। अभी यहीं पर साथियों ये ग्रीन हाइड्रोजन समिट हुआ था, तो एम्स्टर्डम ग्रीन पीस नेशनल का मुख्यालय एम्स्टर्डम में हुआ था, तो विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा, नीदरलैंड की राजधानी। आगे देखें, इकोमार्क, साथियों बहुत सिंपल सा प्रश्न आप लोग जानते होंगे। इकोमार्क उन पदार्थों को दिया जाता है जिसे बताया जाता है कि हाँ ये पदार्थ जो है पर्यावरण हितैषी है, ये खराब हो जाएगा, आप पर्यावरण में फेंक देंगे तो पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो यही होता है इकोमार्क जिस पर लगा होता है, मिट्टी के घड़े के निशान होते हैं इकोमार्क, आप लोग जानते होंगे, पर्यावरण के प्रति हितैषी या मैत्रीपूर्ण हो। ये हो गया। 59 हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट के लेखक कौन है? तो हरित विकास नाम का ये लेखक किसने लिखा है? तो यहाँ पर चार नाम आपको दिए गए हैं, तो बताना है। तो W S Adams, W M Adams ने लिखा है, विकल्प नंबर ये डी हो जाएगा आपका। 1990 में इसका पहला संस्करण प्रकाशित हुआ था। आगे देखें हम लोग, प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक हैं, तो प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक कौन है ये बताना है आपको। नॉर्मन बोरलाग दिया है, M S Randhawa, M S Swaminathan और मसानोबू फुकुओका। तो यही है, विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका। ये जापान के हैं मसानोबू फुकुओका, ये प्राकृतिक कृषि यानी ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर के अन्वेषक यानी जनक एक तरह के हैं, विकल्प नंबर डी। तो साथियों यहाँ पर हम लोगों ने 60 क्वेश्चन देख लिया है, बाकी के जो 70 क्वेश्चन हम लोग बचे हैं इसको हम लोग पार्ट टू में देखेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और कोई आज मतलब हड़बड़ी नहीं है, इतना आप देख लेंगे। इसी के बाद यानी फर्स्ट पार्ट आप लोग देख लेंगे अभी 60 क्वेश्चन तक, इसी के जस्ट बाद हम लोग सेकंड पार्ट में अपलोड करेंगे। इसके जो बचे हुए 70 क्वेश्चन हैं आपके लिए बहुत बेहतरीन 70-80 क्वेश्चन होंगे, तो उसको हम लोग देखेंगे, क्योंकि अभी इस तरह के प्रश्न आ रहे हैं तो आप लोग बोर हो गए होंगे कंसेप्चुअल प्रश्न देखकर, तो वीडियो बहुत लंबी ना हो जाए, हमें भी प्रॉब्लम होती है लंबी हो जाती है, आपको तो होती है, तो हमें हो जाए वो मान लीजिए ठीक है, लेकिन आपको ना होने पाए, तो आपकी जो है सुविधा को ज्यादा ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को हम यहीं रोक दे रहे हैं। इसके बाद हम लोग पार्ट सेकंड लाएंगे। पार्ट सेकंड में जब आप लोग देख रहे हैं इस तरह के वन लाइनर टाइप के जो प्रश्न आ रहे हैं, ऐसे ही सारे प्रश्न आएंगे, तो आप लोग वीडियो का इंतजार कीजिए। इसके बाद हम लोग जस्ट कोई भी पार्ट वन अपलोड किया जाता है तो जस्ट उसके बाद उसी का पार्ट टू अपलोड करके उसको पूरा किया जाता है, उसके बाद कोई चीज डाली जाती है। तो यही है साथियों, हम लोग साठ तक देख लिए हैं, बहुत अच्छा, बहुत बेहतरीन। इसके बाद हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।